तामीराती कामों का पहिया रवा रखने में भट्टे अहम तरीन किरदार अदा करते हैं ये चलते रहें तो काम भी चलते रहते हैं बंद हो जाएं तो बहुत कुछ रुक जाता है लेकिन ये फजाई आलूदगी में इजाफे का बाइस भी बनते हैं भट्टों में कोईला चलाने के वज़ा से फजा में सिल्फर डायकसाइड और डस्ट जैसी कसाफतों का तेजी से इजाफा होता है कि अगर किसी जगा पर एर कौालिटी इंडेक्स 140 माईक्रोग्राम फी मकाब मीटर है तो भट्टों के इर्द इर्द ये 280 से भी ज्यादा हो सकता है इस कद्रे को कम करने के लिए पंजाब हकूमत में 218 के आगास पर भट्टों में जिग जैग टेक्नालोजी लगाने का मनसूबा शुरू किया था आप तकरीबन 13 माह गुजर चुके हैं लेकिन अभी तक पंजाब के 10,300 भट्टों में से सिर्फ 213 में ये टिकनालोजी नस्ब हो सकी है इससे अंदादा लगाना मुश्किल नहीं कि मनसूबे पर किस कदर सुस्तरिफतारी से अमल दरामत हो रहा है दूसरी तरफ भट्टा मालकान करार देते हैं कि बहुत से दीगर मसाइल की वज़ा से भी भट्टों में ये टेकनालोजी नस्ब करने में मुश्किल का सामना है इसका मतलब ये कि अंदर इसकी अवेरनेस बढ़ रही है तो अब उमीद करते हैं कि इन्शाला बहुत जल्दी ये तबदीली आएगी लेकि जाहर है इसमें चुक्त फरनाशियल रिसूर्से इन्वाल में वहां पर आके कुछ रोगों को तुछ सा प्राबलम होते है फ़सुसान इसकी मेंटिननस काफी मुश्किल काम है अलबता वो ये जरूर तसलीम करते हैं कि ये टेकनालोजी है बहुत फायदे मंद अब सुमेदारान की परफ से ये शुनूत सनाई गई है कि बटा मालिकान को बैंकों से आसान शरायत पर कर्स फ्राहम करने का इंतजाम किया जा रहा है जिसके बाद तवक्व है कि मनसूबे पर अमल रामत क्रिफतार तेज हो जाएगी किस तरीक से ये चीजें बेतर होंगी क्योंकि मैक में के पाद ना तो रिसोर्सिस है और ना एमेंडमेंट पीशे मुझूद है ना आर एंडी सेक्शन है तो महालियात है स्मोक पॉलिसी बना दी गई है हर चीज बना दी गई है कानून बना दी आ गया उस पे इंप्लिमेंट करवाने वाला कोई नहीं है आपको खतरा था वहां सो मोटो में कोई वर्स्ट और आ जाना था दरवाई अगर हम ये बड़ी बात नहीं करते अगर किसी ने हमें टेस्ट करना है तो हम पे कोई कदगन लगाए अच्छा असामने की मनासरीन प्रोग्रम तमाशा के साथ मैं हूँ फाद शेबास खान आप देख रहे हैं कि ये जिस भटे पे हम मौझूद हैं इसके धुएं का रंग आप देखिए जरा और ये आपको वाइट नजर आएगा ये वो काला धुआ नहीं है जो कार्बन को बड़े पेमाने पर फिजा में भेजे और टनों की टन कार्बन जो है उससे आप मौलक बिमारियों में मुब्तिला हो जाएं दिल की बिमारियां सांस की बिमारियां और उसकी वज़ा से फिर फेपड़ों की बिमारियां तो जिग-जग पर जाने के लिए इस टेकनोलोजी का सहारा लेने के लिए बड़े पेमारे पर कमपेंच चुलाई गई और आपको पता है समोक कमिशन बना, समोक कमिशन ने अपनी रेकमेंटेशन दी लेकिन सूरते हाल जो की तूँ इस वज़ए से भी है कि 10,000 बटे और जिग-जग पर जाने वालों की तदाद फक्त 200 सिर्फ 200 बटा और इसमें प्लस माइनस कर लें आवरिज तकरीबन 200 बटा जो है वो आपको पजाब में लहौर में उसकी तदाद नज़र आएगी जो कुछ भी नहीं कर रहा और जिग-जग पर भी नहीं जा रहा इसकी वज़ा से मेकमा मौलियाद जो है उसके एकदामाद क्या कर रहे हैं और कितने सकती से और आहनी हातों से वो निपटने के लिए तयार हैं यह वो सारे मौजवाद हैं जिन पर आज हम बात करेंगे और सबसे बढ़कर आपको यह भी बताएं कि यह सुर्देहाल जो है वो बहतरी की तरफ जाती इस वज़ए से भी दिखाई नहीं देती कि काम बड़ा स्लो है जब से यह काम शुरू हुआ था अब तक अगर हम यह कहरे होते कि 8000 भटे जो है वो जिख-जैक पर चले गए हैं तो बड़ी खुशाइंद बात होती अगर हम कहते हैं कि 9000 भटे जो हैं वो चले गए हैं और 1000 बचा है फिर भी खुशाइद होती 200 भटा फक्त 200 भटा यानि 9800 भटा जो है वो उसी तरह ही तनों के हिसाब से और आप लुट्स की बात लोग समझते हैं समोग नहीं है इनफेक्ट समोग विजिबल तब होती है जब आपका टेमपरेचर कम होता है मतलब शर्दियों के मौसम में ये विजिबल होती है लेकिन समोग के साथ साथ महालियाती अलूदगी और इससे बचना और ये महाल मेरा आपका नहीं है ये हमारे आने वाली नसलों का है और उन नसलों का ये महाल जिनोंने अधर आकर हमारे बढ़ादाना है खाप बुनने है इस जिन्दगी को गुझारना है तो ये वो सारी चीज़ें हैं जिनको हम डेमिज कर रहे हैं और हमारे डेमिज करने की वज़ए से इसके नुकसानात क्या हो रहे हैं लोगों को किन किन मसायल का सामना करना पड़ता है और सबसे बढ़कर कितनी बड़ी रॉकेट साइंस है जिग जैग पे जाना और कितना के महंगा ये काम है कि लोग नहीं कर पाते ये एक मेंकमे महौलियात की जानिब से हमारे साथ बहुत बड़े उसके अफसर मौजूद है उनकी जाने से ये इसकी सेलेक्शन की गई ताकि इनका कहना था कि मैं बाकी वियर्स को भी दिखा सकूँ बाकी मालकान को भी दिखा सकूँ कि इन्होंने कुछ इनोवेशन की है इस जगह पे ताकि लोगों को ये बताया जा सके कि वो इनोवेशन हो सकती है और उसमें बहतरी भी लाई जा सकती है कैसे हैं आप खेरियत से हैं मैं सबसे पहले तो आप से ये जाना चाहरा हूँ कि ये जिख जैग इदर टेक्नोलिजी इंस्वाल हो चुकी है तो किस तरह ये वर्क कर रही है और इसमें क्या ऐसी इनोवेशन है जो आप बता रहे हैं मैं आपको बताता हूँ आए जी मेरे साथ आपको इसकी इनोवेशन दिखाते हैं और ये भी बताते हैं कि अगर इस तरह की हलकी सी इनोवेशन लाई जाए और इतना खर्च भी नहीं होता और अगर ये इनोवेशन ना लाई जा सकी और जिग-जग पे भटे ना गए तो शायद फिर मामलात जो है वो कानून की तरफ और आनी आतों की तरफ जाएं लेकिन अभी तक कानून बड़ा सुस्त रवी से इन सारी चीज़ों को डिल कर रहा ह ये क्या है जी फाहद सब ये बेसिक कंपोनेंट है इस जिग-जग टेकनॉलोजी में कन्वर्जन के लिए इसने हवा में इस एर जो है इस पूरे सिस्टम के अंदर से सक करता है और इसको उपर की तरफ निकालता है और इसका मेजर रोल है जितनी भी इसमें फीडिंग हम फ ये मैटल का बना होता है और जो हमारे भटे कन्वर्ट हुए थे ये मैटल का होता है प्राइमेरली अच्छा उन में ये प्रॉब्लम है कि हमारा जो सल्फर कोईला है उसमें सल्फर कंटेंट्स बहुत स्यादा है जिसकी वज़ा से इसमें सल्फर डायकसाइड और सल्फर ट इतनी मालियत का है तो उस वज़ा से ये उनका चुके ये गल जाता है तो वो डिस हाट हो जाते हैं वो कहते हैं जी नुकसान हो गया हमारी जो पकाई सही नहीं हुई ये वह इस वज़ा से नो वो इसकी तरफ लिग जैग लगाने के बाद भी ये जो मैटल का लगा हुआ नुकसान होता है तो इन्होंने बहुत सी नोमेशन की हैं एक तो इन्होंने इस जो बलोर लगा हुए इसके वे आप से जाके देखे तो इसको उन्हें फाइबर गलास के साथमें लगा दिया है फाइबर गलास से वो जो सल्फर का है वज़ा से जो एक्शन है गलने का या जांगलूद होने का वो कम है और इन्होंने इसके साथ एक और इन्वेशन किया जो इस ब्लोर के दूसरी तरफ है वो भी अभी आपको चल के दिखाते हैं उससे यह होगा कि यह जो मेटल का जो ब्लोर था वो जलने का मलूख जाएगा और ये जो एक सो काल्ड एक एंग्जाइटी पाई जाती है बटा मालकान में के जी ये काम नहीं करेगी इससे हमारा नुकसान होगा तो ये उसके लिए बहुत ही बड़िया किसम की ये इनोंने एक इनुमेशन की है और मैं चाहता हूँ कि आपके इस प्रोग को सिग्जाग पर कनवर्ट करें क्या किया इसमें आप ने ऐसा किया जिससे कोई बहतरी आई है और वो जलने कामल क्या क्या जलता था मुझे दिखाना चाहेंगे आएंजी करीब आजाएं ज़रा ये डिवाइस को क्या कहते हैं आप ये इंपैले आई ये पहले वह भी हम न से दोनों साइडों से और इसके मतरादफ हमने एक और नया उस तरफ काम का लिया है वो फुद जो है ना अपनी तरफ से काम किया वो खुद बनाया तो भी सही प्रापर जारा उसमें जो है ना ये परेशानी भी खतम होगी हमारी इवाइस कौन से जलती थी ये गल जाता था यहां से ये गल जाता है तो अब ये नहीं कलेगा नहीं अब इससे गलेगा दुसरी लेकर नहीं को थोड़ा टाइम लगा लिया करेगा पहले एक माह में तक्रीबान हमने दो दो तीन तीन जो हैं पैलर चेंज़ किये हैं अभी एक माह से मसलसा जाना है जिए पूरा के लिए जिसके चीज का फैदा है वो करना चाहिए बाकी इस देखें कुछ सतर साल से यह चलिए आ रही है नहीं हर काम में चेंजिंग आनी चाहिए चेंजिंग आती रहती है उसको करते रहते हैं लोग यह तो नहीं कि एक काम है तो उसी बेट क्या आपने की है दिखाएं आएं जी आपको दिखाते हैं यह जो डिवाइस है यह सलफर होने की वज़ास से जी फाइबर ग्लास से यह आ गई है आप यह फाइबर ग्लास का बनावा बलो रही है जो के इसमें से जितनी भी आंदर से हवाज वना खैच के लेकर आ रहा है उसको बाहर में उससे जितना पर भी कार्बन नहीं वो जल रहा है अब यह ज़्यादा टाइम निकालेगा नहीं जा दूसरा क्या किया है नो ने यह आप देख सकते हैं कि जिग जग टेकनोलोजी की बदूलत जिसकी वज़ा से जब यह फिल्टर करके धुआ जो हुआ में फैंकते हैं तो उसमें से वो क कि बिमारियां और इस अलूद्गी की वजह से आने वाली नसले जो है वो सफर करती है पिर और दस हजार भटे आप दस हजार को देखें के टनों के हिसाब से यह जब कार्बन फिजा में फैंकते होंगे क्या बनता होगा गाड़ियों की पिलूशन और आप आग जला देते हैं उसकी प्लूशन और फिर सबसे बढ़कर यह भटों की प्लूशन और एक भटा जो है वो औस तनों के हिसाब से जो है वो अगर साल पूरा काम करता रहे वर्किंग करता रहे तो वो तनों के हिसाब से जो है वो आपकी एर को प्लूट करता है प्लूटिड एर जो है वो फिर जब आपन पहते उस प्रवाइबर गलास पिक पिलाओ अब फाइबर निया जो फ़ए ग्लास पिले जो था न वह इस तीन लेस तीन थील फा उसके बड़ पर फाइबर गुरा और अब जो एना यह यह तिर फाइबर का बना दी है क्योंगे ठीक चाल रहे है यह अब फाइबर पर एक एक और उर्म करूप का रहा है। इस पर खर्चा भी मारा कम उबा का का उख्टा है। ज्ए जया लिए पहर जाते हैं। इस पर किसे ने मशुरा दिया। मैंने कुछ का रहे हैं कुछ मष्वरे कर रहे हैं कुछ सोच रहे क्छ तरह कुछ चल रहा है कम यह साल ही हो गया तो इस पर अभी काम जोगाना नगहीं मैं इने कुछ और पुछ रहा हूँ समोक विशन की जो इस फारशात आई थी उसमें यह था तकरीबन छे मानस से ज्यादा हो गया है और जो हमने इनको कमपलसरी क्लोजर किया था नॉवंबर दसंबर में उसके बाद से यह इनको खोल दिया था कि यह ताकर इनको इंकरेज किय जा सके कि जाहिर है कि अर्निंग होगी तो वह अपने भट्टों के उपर इन्वेस्मेंट भी करेंगे तो अब यह के तकरीबन तीन माह का टाइम दिया गया था इनको कि यह वर्किंग कर लें कोई सोच बिचार कर लें अब काफी सारे लोग जो हैं सिर्फ इसी वज़ा से क कि हम लोग सुर्फ ऐसा जेन में बनाया हुआ है कि कोई पहले कर ले वो कामया भोज़े तो उसको देखे फिर मैं उसको कापी कर लूँ मैंने खुद से अपनी तरफ से अपनी नेशन के लिए अपने मुल्क के लिए अपनी अमाम के लिए कुछ नहीं करना अगर इस तरो इसको कानून की नजर में देखा जाए एक मिनट के लिए तो इसका ये मतलब है कि 9800 भटे तो बंद होने चाहिए बिल्कु से अब उसके लिए ये है कि हम ये कर रहे हैं कि हमने इनको जो तीन मागा सोच बिचार का टाइम दिया था वो 31 मार्च को खतम हो रहा है इसके बाद हमाँ इनके खिलाब लीगल प्रोसीडिंग शुरू कर रहे हैं लीगल प्रोसीडिंग अपने तमाम उसकी फॉर्मेलिटी पूरी करके अगर ये बाद नहीं आएंगे इस दफ़ा हमारी प्लैनिंग है आज सुबो स्मोक कमिशन के चेर्मेन के साथ एक मीटिंग हुई है हाई लैबल की उसमें बटा मालकिन असोसीएशन भी मजूद थी और उसमें कलीदी कुछ फैसले किये गए हैं उसमें एक फैसला ये भी है कि इसको सिरफ हम वो जो हमने पिछ्टी केंपेन के दौरान कुछ जिलों की हमने जोनिंग कर दी थी वोनिंग पे हम काम नहीं करेंगे ये आल ओवर दी बोर्ड अक्रॉस दी बोर्ड ये इस पॉलिसी को हम चलाएंगे और फर्स्ट अफ एक्टूबर से लेके जो बट्टे कनवर्ड नहीं हुए होंगे उनको मकमल तोर बंद करती है अच्छा ये ताफिर कितना दुरुस ए कि बटा सोसीएशन ज्यादा मजबूट है आपका कानून जो है वी के उसके सामने और सोसीएशन के सामने आपकी एक नी चलती ना बो चलने देती है और ना वो आपकी मानती है मन मानिया करती है और आपको टेबल टॉक पे भी लेके आती है, आपको थ्रेटन भी करती है, आपको कहती है कि हमें सट्राइक भी कर देंगे और इस तरह की सारी चीज़ें और आप लोग जो हैं वो कुछ भी नहीं पिर कर पाते और सिर्फ फिर दो सो बटे, वो भी शायद अपने दोर पे ही, वो भी शायद अपने दोर पे ही, चले गए जिग जैग पे, इस पे ये तासुर है, आम, रायामा से हमने बात की, तो हर दूसरा बंदा आवे यही कहता है, बाई जानों, वो असोसियेशन ज्यादा मजबूत है इस पे क्या आवका ठेक है? हमारी काफी स्पोर्ट की है, अब आगे चलके हमें ऐसा लग रहा है, कि इस दफ़ा हमें उनकी एडवर्ट की आसकती है, इसलिए हमने अपना पेपर वर्ग भी सासत कंप्लीट कर रहे हैं, और वो तमाम स्टेप्स ले रहे हैं, ताकि इनके पास कोई फरार का रास्ता नहो जो के कन्वेंशनल पे चलाएंगे, नया बटा हमने कोई लगने नहीं देना, कन्वेंशनल पे, आपको ये जाम्या मनसूबा 2049 तक पूरा हो जाएगा, ने इन्शालला आपको 2019 में बहुत पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे आपको, 2019 में ही रिजल्ट मिल जाएंगे, ठी मजदूरों के बच्चे भी यहां, इदर लोग भी यहां रहते हैं, मैं आपसे जाना चाहरूं कि यह बच्चे जितने भी खेल रहे हैं, इन में स्कूलों में भी जाते हैं लोग, यह सारे स्कूल में जाते हैं, बच्चे जितने भी हैं वो सारे स्कूल में जाते हैं, को नजर आ रहे हैं इनका मुस्तक्बिल बड़ा ताबनाक होगा बड़ा रोशन होगा और ये बच्चे इस मुल्क की जब बाग दौर संभालेंगे तो एक अच्छा मौसम इन्हें मुयसर होगा अच्छी आब हुआ इन्हें मुयसर होगी और ये फिजाय अलूदगी जो जूद में आ सकेगा अधर्वाइस अगर आप जिग-जग इंस्टॉल नहीं करेंगे जिग-जग वो टेकनोलजी है जिससे आपके जो वो कंपोनेंट्स जो आपको डिस्टरब करते हैं और फिजा में जाते हैं वो कार्बन हो वो सल्फर हो इस तरह की सारी चीज़ें जो है उसको ये सक कर लेती है ताके इस तरह का धुआ ये जो वाइट वाला है आप देख सकते हैं और वो भटे आपको दिखाते हैं जहां अभी भी काला धुआ कार्बन समेत फिजा में जाता है जिसकी वज़ा से हलाद जो है वो खराबी का शिकार है आप हमारे साथ रहिए